दोस्तों अगर आप किसी कंपनी में एज ए अकाउंटेंट की पोस्ट पे इंटरव्यू देने जा रहे हो, अगर आपको वहां पर इस प्रकार का इनवॉइस का फॉर्मेट देके और ये बात बोली जाए भी आप इस इनवॉइस के आधार पे टैली सॉफ्टवेयर में लेजर और percentage wise stock item create करो और आप हमें परचेज वाउचर में इस इनवॉइस की एंट्री करके बताओ। तो दोस्तों आपको इस टाइप के इनवॉइस की एंट्री करते वक्त कौन-कौन सी बातों को ध्यान में रखना है, किस प्रकार परसेंटेज वाइज आपको लेजर क्रिएट करने हैं, किस प्रकार परसेंटेज आपको स्टॉक आइटम क्रिएट करनी है, तो ये सारी बातें आज आपको मैं इस वीडियो में प्रैक्टिकल बताने वाला हूं। और प्रैक्टिकल दोस्तों तरीका इस प्रकार रहेगा भी एक बार अगर आपने इस वीडियो को देख लिया तो शायद आपको किसी दूसरे वीडियो को देखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों अगर आप टैली सॉफ्टवेयर के नए यूजर हो, आप टैली सॉफ्टवेयर को प्रैक्टिकल तरीके से सीखना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को आप कंप्लीट देखना, कोई भी स्टेप इस वीडियो का स्किप मत करना। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, नॉलेजेबल लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, ताकि हमारे आने वाले हर नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो मैंने टैली सॉफ्टवेयर में केवल कंपनी ही क्रिएट की है, अभी तक किसी टाइप की कोई हमने लेजर नहीं क्रिएट की है, कोई स्टॉक आइटम नहीं क्रिएट करी, नहीं कोई यूनिट क्रिएट करी है। तो ये सारी बातें आज आपको मैं इसी इनवॉइस के फॉर्मेट के आधार पे प्रैक्टिकली बताने वाला हूं भी आपको इस इनवॉइस के आधार पे किस प्रकार परचेज वाउचर में एंट्री करनी है और एंट्री करने से पहले आपको कौन-कौन सी सेटिंग भी करनी पड़ेगी। तो दोस्तों सबसे पहले हमें इस परचेज वाउचर को समझना है भी हमने ये परचेज वाउचर में एंट्री करनी है। तो इसका मतलब हमारी जो कंपनी का नाम आएगा वो इस बिल टू में आएगा। तो हमारी कंपनी का नाम है श्याम ट्रेडिंग कंपनी। तो इसका मतलब जिस पार्टी से हमने सामान परचेज किया है उस कंपनी का नाम है सुमित ट्रेडर्स न्यू का। और ये यहाँ पर प्रॉपरली इनका एड्रेस है, सब कुछ जीएसटी नंबर वगैरह, ईमेल एड्रेस यहाँ पर लिखा हुआ है। और ये इसमें स्टॉक आइटम भी क्रिएट की हुई है, ये एचएसएन कोड, ये क्वांटिटी के साथ में है। तो सबसे पहले हमें जिस पार्टी से हमने इस गुड्स को परचेज किया है उस पार्टी का लेजर हमें क्रिएट करना है। अब हमने किससे परचेज किया है, उस कंपनी का नाम है सुमित ट्रेडर्स न्यू। दोस्तों मैं जूम इसलिए कर रहा हूं ताकि अगर आप ये मोबाइल पे अगर इस वीडियो को देख रहे हो तो आपको अच्छी तरीके से सारी बातें समझ में आ जाए, सारे फंक्शन आपको क्लियर दिख जाए। तो दोस्तों टैली सॉफ्टवेयर में लेजर क्रिएट करने का तरीका हम टैली के होम पेज पे यानी कि इस गेटवे ऑफ टैली पे रहते हुए क्रिएट के ऑप्शन पर जाते हैं। क्रिएट पर जाएंगे, उसके बाद हम लेजर ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद में क्रिएट पर आ जाएंगे। तो हम उस सुमित ट्रेडर्स T R A D A traders और न्यू। जो कंपनी का नाम इनवॉइस पे लिखा हुआ है हमें प्रॉपरली वो सही तरीके से लिखना है। और उसके बाद में यहाँ पर सिलेक्शन की बारी आएगी अंडर ग्रुप में। तो अब यहाँ पर इसका जो ग्रुप का सिलेक्शन होगा वो सेंट्रिक क्रेडिटर होगा, क्योंकि ये हमारा सप्लायर्स है, हमने इनसे गुड्स परचेज किया है और जिससे हम सामान परचेज करते हैं वो हमारा सेंट्रिक क्रेडिटर होता है। हम इसको सेंट्रिक क्रेडिटर्स में लिखेंगे। आप maintenance bill by bill option को यस रख सकते हो। यहाँ पर उनका प्रॉपरली एड्रेस आएगा जो इस इनवॉइस में लिखा हुआ है, जैसे कि near main bus stand Raisinghnagar district Shri Ganganagar. तो ये सारी बातें हम यहाँ पर लिखेंगे। तो आपको प्रॉपरली सही तरीके से लिखना है, क्योंकि जो इंटरव्यू होता है वो आपकी इन्हीं छोटी छोटी बातों को पकड़ता है भी, आप कहीं इन बातों को इग्नोर तो नहीं करते हो। क्योंकि अगर आप किसी इंस्टीट्यूट पे जाके टैली सॉफ्टवेयर सीख रहे हो तो आप ज़्यादातर स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो केवल लेजर का नाम क्रिएट करते हैं, उनका एड्रेस लिए प्रॉपर नहीं, उनका कुछ स्टेट सेलेक्ट करते हैं, कोई कंट्री वगैरह, पोस्टल कोड वगैरह, जीएसटी नंबर वगैरह कुछ नहीं देते, बस फटाफट इंटर प्रेस करते हुए उस लेजर को सेव करने की करते हैं। लेकिन आप इंटरव्यूअर तो होता है वो प्रॉपरली इन्हीं छोटी छोटी बातों को कैच करता है भी आप सही तरीके से आपको लेजर क्रिएट करना आता है कि नहीं आता। तो आपको प्रॉपरली उसका एड्रेस इनवॉइस में जो लिखा है वो सिर्फ उसको देख के लिखना होता है। तो हम यहाँ पर इसको लिख लेते हैं, मेन बस स्टैंड रायसिंहनगर। तो उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट श्रीगंगानगर, कंट्री इंडिया रहेगी, पोस्टल कोड इस पे जो होगा। और उसके बाद में पेन नंबर आपके आपके पास है तो पेन नंबर तो आपको मिल ही जाएगा, क्योंकि जो जीएसटी नंबर होता है और जीएसटी नंबर के जो शुरुआत के दो अक्षर आपको छोड़ने, जो स्टेट का कोड होता है और लास्ट के तीन डिजिट छोड़नी है, उसका जो बीच का होता है वो सारा इसका पेन नंबर ही होता है, क्योंकि जो जीएसटी नंबर होता है वो पेन नंबर बेसिस ही होता है। और उसके बाद में अब रजिस्ट्रेशन टाइप, अब रजिस्ट्रेशन टाइप भी आपको यहाँ पर समझना भी है, इस इन ऑप्शन में से आपको क्या सेलेक्ट करना है। कंपोजिशन सेलेक्ट करोगे, कंज्यूमर सेलेक्ट करोगे, रेगुलर सेलेक्ट करोगे या फिर अनरजिस्टर्ड सेलेक्ट करोगे। दोस्तों अगर आपके पास इनवॉइस आया है और जिस पार्टी ने आपको इनवॉइस दिया है और उसके पार्टी के पास जीएसटी नंबर है और उस इनवॉइस में इस तरीके की टैक्स की समरी भी बनी हुई है, बकायदा आपको टैक्सेबल वैल्यू, सीजीएसटी, एसजीएसटी या फिर आउट ऑफ स्टेट का है तो इसमें आईजीएसटी भी होगा। तो ऐसी कंडीशन में अगर आपको पता लग रहा है भी इसमें जीएसटी का ट्रीटमेंट हुआ हुआ है, जीएसटी एसजीएसटी टैक्स अलग अलग है, तो वो हंड्रेड परसेंट रेगुलर डीलर ही होगा। तो अगर आपको ये नहीं देखना, क्योंकि अगर जीएसटी नंबर तो कंपोजिशन डीलर के पास भी होगा, लेकिन वहां पर उसके इनवॉइस में इस टाइप की कोई जीएसटी का कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा, वहां पर केवल सिंपल इनवॉइस होगा, क्वांटिटी है, रेट है और उसकी अमाउंट है, बस इतना ही होगा, कोई जीएसटी वगैरह कुछ नहीं लिखा होगा। एचएसएन कोड हो सकता है बट जीएसटी का ट्रीटमेंट है वो नहीं होगा। तो ऐसी स्थिति में जहां पर जीएसटी का ट्रीटमेंट होगा वो आपको इसमें से रेगुलर ही सिलेक्ट करना है।
तो अब यहाँ पर उसका जीएसटी नंबर लिखना होगा, तो आपको इनवॉइस में से उसका जीएसटी नंबर हो सकता है। हाँ, अब एक बात और है भी, यहाँ पर जीएसटी नंबर है। अब कई कंपनीज ऐसी होती है जो इनवॉइस का अलग अलग फॉर्मेट होता है, तो जीएसटी नंबर आपको हो सकता है यहाँ पर लिख जाए, यहाँ पर भी हो सकता है, कहीं भी, भी हो सकता है, लेकिन जीएसटी नंबर सौ परसेंट होएगा। तो वो आपको ढूंढना है भी जिस पार्टी से आपने <clears throat> सामान आपने परचेज किया है उस कंपनी का जीएसटी नंबर क्या है। और उसके बाद में इंटरफेस करते हुए इसको हम करेंगे एक्सेप्ट। तो अब एक लेजर हमारा क्रिएट हो चुका है सप्लायर्स का। अब उसके बाद में हम एक बार चलो हमारी स्टॉक आइटम है वो क्रिएट कर लेते हैं। जब परचेज का लेजर आएगा वो हम बाद में क्रिएट कर लेंगे। तो इसके लिए बाद में हम जाएंगे क्रिएट पर और स्टॉक आइटम पर। अब स्टॉक आइटम इसमें से हम सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि हमारे पास यहाँ पर तीन टाइप के अलग अलग स्टॉक आइटम है, कीबोर्ड, माउस और वीजीए केबल। तो हम यहाँ पर एक बार, तो आपको भी जो स्टॉक आइटम का नाम है वो भी आपको प्रॉपरली जो इनवॉइस में लिखा हुआ है वो एज it is ही लिखना है, शॉर्टकट नाम आपको नहीं यूज करना है। अब अंडर में अब आपका अगर कंप्यूटर पार्ट्स का सामान है तो आप यहाँ पर इसका एक ग्रुप क्रिएट कर सकते हो परसेंटेज वाइज। जैसे कि अब ये कीबोर्ड है और इस कीबोर्ड का जो आइटम है, ये प्रोडक्ट है, ये जीएसटी 18% का प्रोडक्ट है, तो यहाँ पर आप इसका ग्रुप क्रिएट कर सकते हो। जैसे कि आपको मैं बताता हूँ भी इसमें क्या होगा, आपको स्टॉक जो क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू निकालती है वहां पर काफी ज्यादा आसानी आपको हो जाएगी। भी कंप्यूटर पार्ट्स जीएसटी 80%, तो इस टाइप से आप एक लेजर क्रिएट कर, इसका ग्रुप क्रिएट कर सकते हो अपनी फैसिलिटी के अकॉर्डिंग, ताकि आपको बाद में दिक्कत ना आए स्टॉक की वैल्यूएशन करने में या आपको परसेंटेज वाइज स्टॉक शो करवाने में। इसमें आपको आगे जाके काफी ज्यादा आसानी होगी। अब यहाँ पर आपको ग्रुप में किसी भी टाइप की जीएसटी का डिटेल सेट नहीं करना, वो हमें प्रॉपरली स्टॉक आइटम में ही सेट करना होता है। एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद में कैटेगरी अगर आप बनाना चाहो भी ये कीबोर्ड का पार्ट्स है, जैसे आप अलग अलग कंपनियों के कीबोर्ड रखते हो, जैसे टीवीएस का कीबोर्ड्स है या फिर लिनोवो का कीबोर्ड है, एचसीएल का, एचपी का, तो अगर आप कीबोर्ड्स है, माउस है, अलग अलग की कैटेगरी बना के चाहते हो तो यहाँ पर आप इसका कैटेगरी बना सकते हो। या यहीं पर अगर आपको कैटेगरी बनानी है तो शॉर्टकट एल सी भी हम यूज कर सकते हैं, या फिर आपको टेली प्राइम में एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा क्रिएट का, इस क्रिएट पर भी जाके आप क्लिक कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे बना दिया कीबोर्ड, क्योंकि अभी आप यहाँ पर कंफ्यूजन होगी क्योंकि स्टॉक आइटम का नाम भी कीबोर्ड है और कैटेगरी भी कीबोर्ड है, तो स्टॉक आइटम का नाम कीबोर्ड इसलिए लिखा हुआ एक सिंपल नाम है। वहां पर पर्टिकुलर में ओरिजिनल इनवॉइस में आपको इस तरीके से लिखा होगा भी एचपी कीबोर्ड 2030, उसका मतलब मॉडल नंबर के साथ में आता है, तो उसका कैटेगरी जो कीबोर्ड ही रहेगा। अब इनवॉइस में कीबोर्ड है तो उसी के आधार पे हमने कीबोर्ड बना दिया। अब बात आती है इसकी यूनिट्स की। अब यूनिट्स हमने इसमें किस यूनिट में सेल करना है तो हमने इसको करेंगे पीस में, पीसेस में, और इसका जो यूकेसी है वो भी हम सिलेक्ट करेंगे पीसीएस। आपको ये नाम ही सिलेक्ट करना है इसमें से पीसीएस वाला यूकेसी कोड में ये सिलेक्ट करना जरूरी है। नंबर ऑफ डेसिमल पीस की कंडीशन में हमेशा जीरो ही रहता है और इसको करेंगे एक्सेप्ट। अल्टरनेट यूनिट्स हम कोई यूज इसमें नहीं कर रहे। और उसके बाद में बारी आएगी यहाँ पे स्टेशनरी डिटेल में जीएसटी डिटेल की। तो आपको जीएसटी एप्लीकेबल में यहाँ पर रखना है एप्लीकेबल, और यहाँ पर इसकी सारी डिटेल इसको यस करेंगे, इसको हम करेंगे यस। और उसके बाद में डिस्क्रिप्शन में हम यहाँ पर लिख देंगे कीबोर्ड, और यहाँ पर इसका एचएसएन कोड जो इनवॉइस में लिखा हुआ है, तो हम यहाँ से इसको उठा के यहाँ पे रखेंगे। आपको मैन्युअली टाइप करना होगा क्योंकि आपके पास पेपर होगा। और उसके बाद में कैलकुलेशन टाइप में आपको यहाँ पर रखना होगा ओन वैल्यू, और उसके बाद में इसमें से अगर ये टैक्सेबल वाला प्रोडक्ट है तो इसमें से हम ट्रैक करेंगे टैक्सेबिलिटी के अंदर टैक्सेबल को, टैक्सेबल हम सेलेक्ट, अगर ये टैक्स फ्री का प्रोडक्ट होता है इसको हम यहाँ से एग्जाम्प्ट सेलेक्ट करते। और उसके बाद में रिवर्स चार्जेस पे कुछ भी नहीं है, इनपुट क्रेडिट से इसको भी हम नो रखेंगे। उसके बाद में इसका जो जीएसटी की परसेंटेज है, कितने परसेंटेज वाला ये प्रोडक्ट है, तो आप देख रहे हो यहाँ पे नौ परसेंट सी जीएसटी है, नौ परसेंट एस जीएसटी है, तो इसका मतलब ये अठारह परसेंट वाला प्रोडक्ट है। तो ये स्टेट और सेंटर है जो नौ नौ परसेंट ऑटोमेटिक हो जाएगा। और टाइप ऑफ सप्लाई में आपको गुड्स रखना है। इंटर इंटर प्रेस करते हुए हम इसको करेंगे यहाँ पे एक्सेप्ट। तो इस तरीके से हम तीनों स्टॉक आइटम भी क्रिएट कर लेंगे। तो हम तीनों स्टॉक आइटम को एक बार क्रिएट कर लेते हैं जल्दी से। एक ये भी हमारा अठारह परसेंट का प्रोडक्ट है, ये हमारा माउस की कैटेगरी में आ जाएगा, पीसीस में रहेगा। इस तरीके से एप्लीकेबल, एप्लीकेबल और एचएसएन कोड हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। मैं कॉपी इसलिए कर रहा हूँ ताकि टाइम काफ़ी कम से कम हमारा लगे, अदरवाइज वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जाती है इसे। और इसको भी हम एक्सेप्ट करेंगे सेम ही तरीके जो हमने कीबोर्ड का बनाया था। और उसके बाद में वीजीए केबल टू मीटर्स, उसके बाद में ये भी कंप्यूटर्स। अब ये अठारह जीएसटी बारह परसेंट का प्रोडक्ट है, तो हम यहाँ पर कंप्यूटर पार्ट्स जीएसटी बारह परसेंट का ग्रुप हमने क्रिएट कर लिया। और ये हमारा अब केबल में, या फिर आप इसमें जो अदर्स है छोटी मोटी आइटम, आप इनको एक अदर्स में या मिसलेनियस के नाम से एक ग्रुप इसका क्रिएट कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे बना दिया अदर्स बारह परसेंट। उसके बाद इसको ये भी पीसीएस में सेल करते हैं, एप्लीकेबल यस रहेगा। इसमें हम कर देंगे भी केबल एचएसएन कोड यहाँ से इनवॉइस में से देख के सेलेक्ट करेंगे ऑन वैल्यू टैक्सेबल, और ये जीएसटी 12% का प्रोडक्ट है। तो इस तरीके से हमने ये तीनों स्टॉक आइटम है जो क्रिएट कर ली है इस इनवॉइस के आधार पे। अब हमें हमारी जो ट्रेडिंग के लेजर है परचेज के, वो हमें क्रिएट करने पड़ेंगे। वो हम परचेज के परचेज वाउचर की एंट्री करते हुए भी हम क्रिएट कर सकते हैं या फिर हम पहले भी क्रिएट करके रख सकते हैं। तो क्रिएट पे जाएंगे, लेजर पर जाएंगे, हम यहाँ पर लिख देंगे भी कंप्यूटर पार्ट्स जीएसटी 18% परचेज। तो इस तरीके से हम जो हमारी परचेज 18% वाले जो प्रोडक्ट है वो हमारे कंप्यूटर जीएसटी 18% परचेज अकाउंट में चल जाएंगे और जो 12% वाले जो प्रोडक्ट होंगे वो 12% में अलग लेजर क्रिएट करने पड़ेंगे। तो ये आपको छोटी छोटी बातें ध्यान में रखना। इसका अंडर ग्रुप रहेगा परचेज अकाउंट और इसके बाद में जीएसटी एप्लीकेबल रहेगी इस पे, और सेट अल्टर जीएसटी डिटेल को आप एक बार नो रख सकते हो, क्योंकि अगर आप इसको यस करोगे तो आपको सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर आपको रखनी पड़ेगी। अगर आप यहाँ पे रखोगे तो इसको यहाँ पर आपको ये सारी परचेज टैक्सेबल करना पड़ेगा और उसके बाद में इसकी जीएसटी वगैरह 18% का प्रोडक्ट है तो ये आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। अगर आप इसको यस करोगे तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिलअप करनी पड़ेगी, तो इसलिए आप इसको यहाँ से इसको नो कर दोगे। जब इसकी परचेज वाउचर की एंट्री होगी तब ये सारी बातें हम आगे सिलेक्ट कर लेते हैं। और उसके बाद टाइप ऑफ सप्लाई हम इसको करेंगे गुड्स सिलेक्ट और इंटर प्रेस करते हुए इसको करेंगे सेव। इस तरीके से हम जीएसटी 12% का भी लेजर हम क्रिएट करेंगे, ये भी परचेज अकाउंट में, और ये टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रहेगा। तो ये सारी जो कुछ रहेगा हमारा maintenance bill by bill detail, ये परचेज अकाउंट में ये नो रहता है। टाइप ऑफ लेजर में हमने इसको एक बार नोट एप्लीकेबल रखा हुआ है, जीएसटी एप्लीकेबल में इसको एप्लीकेबल किया हुआ है। सेट अल्टर जीएसटी हमने इसको नो रखा है, इसलिए रखा है जब हम परचेज वाउचर की एंट्री करेंगे उस वक्त हम इसको परचेज टैक्सेबल का जो नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन है परचेज की वो वहां पर हम सिलेक्ट कर लेते हैं। अगर यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे तो आपको आगे सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, एक्सेप्ट करेंगे। अब ये हमारे रह के परचेज अकाउंट। अब हमें टैक्स के लेजर भी क्रिएट करने पड़ेंगे, सीजीएसटी टैक्स और एसजीएसटी टैक्स। तो सीजीएसटी टैक्स, अब यहाँ पर आपको अलग अलग परसेंटेज वाइज क्रिएट करने की जरूरत नहीं है भी सीजीएसटी टैक्स 9% है, एसजीएसटी 9% या सीजीएसटी 6%, एसजीएसटी 6%। आप एक ही लेजर कॉमन लेजर क्रिएट कर सकते हो सीजीएसटी का। अंडर ग्रुप में रहता है टैक्स का जो भी लेजर है वो ड्यूटीज एंड टैक्सेस में। उसके बाद में आपसे यहाँ पे कुछ पूछेगा टाइप ऑफ ड्यूटी टैक्स, तो उसमें आपको रखेगा रखना पड़ेगा जीएसटी को, और जीएसटी में उसके बाद टैक्स टाइप में आपको यहाँ से सिलेक्ट करना पड़ेगा सीजीएसटी टैक्स के लेजर के लिए सेंटर का टैक्स। और यहाँ पर परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन है, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, ये आपको एजीटीजी जीरो रहने देना है और इंटर प्रेस करते हुए हम इसको करेंगे एक्सेप्ट। और इस तरीके से हमारा पास एक एसजीएसटी टैक्स का लेजर भी क्रिएट हो जाएगा। ड्यूटीज एंड टैक्सेस, जीएसटी, और अब यहाँ पर इसमें से करेंगे स्टेट टैक्स के लिए एस जी एस टी टैक्स के लिए स्टेट टैक्स को। अगर ये आई जी एस टी टैक्स का अगर हमें लेजर क्रिएट करना पड़े तो उस कंडीशन में हम इंटीग्रेटेड टैक्स को सिलेक्ट करते हैं। तो हमने एस जी एस टी का बनाया यानी कि स्टेट का टैक्स है। और उसके बाद में जो ऑप्शन आता है यहाँ पे राउंडिंग मेथड, अब ये राउंडिंग मेथड भी हम यहाँ पर इसको करेंगे नॉट एप्लीकेबल, यानी कि जो टैक्स की अमाउंट है वो प्रॉपरली जितनी पैसों में बढ़नी चाहिए उतनी ही आनी चाहिए। अदरवाइज हम इसको अगर राउंड ऑफ करना चाहिए, राउंड ऑफ का मतलब जैसे कोई टैक्स बन गया अभी पाँच रुपये और बीस पैसे, तो ये पूरा पाँच रुपये हो जाना चाहिए। जैसे पाँच रुपये और पिचपन पैसे बन गया तो ये राउंड फिगर में ऑटोमेटिक है जो छः रुपये बन जाना चाहिए। तो अगर आप नोट एप्लीकेबल करोगे तो जितने पैसे के मतलब अमाउंट के साथ पैसा आएगा, जैसे पाँच रुपये इक्कीस पैसे, तो ये पाँच रुपये इक्कीस पैसे ही टैक्स की कैलकुलेशन करेगा। तो इसलिए हम राउंडिंग मेथड को नोट एप्लीकेबल कर रहे हैं। तो इस तरीके से हमने ये लेजर क्रिएट कर लिया, स्टॉक आइटम भी क्रिएट कर ली, लेजर भी क्रिएट कर लिए। अब हमें एक परचेज वाउचर के लिए वाउचर सेटिंग में जाके वाउचर की सेटिंग को करना पड़ेगा। इसके लिए हम अल्टर में चल जाएंगे और उसके बाद में यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है वाउचर टाइप को। वाउचर टाइप पे जाएंगे, यहाँ पर इसमें से सिलेक्ट करना है परचेज, ओनली परचेज को। और उसके बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग का। तो ये बाय डिफॉल्ट आप देख रहे हो ऑटोमेटिक है। अब यहाँ पर हमें इस ऑटोमेटिक को हटा के करना है मैनुअल, इसको करेंगे मैनुअल और प्रिवेंट डुप्लीकेट्स को कर देंगे यस। और अभी हमें कुछ नहीं करना, इसको एज it is रखते हुए सेव कर देना है। अब हम चलते हैं हमारी ट्रांजैक्शन पर। ट्रांजैक्शन पर जाने के लिए वाउचर्स पर हम जाएंगे और अब यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे परचेज वाउचर के लिए F nine. F nine करते ही परचेज वाउचर आ गया। तो जो अभी हमने यहाँ पर जो ऑटोमेटिक से मैनुअल सेट किया था वो इसलिए किया था ताकि हम जो वाउचर नंबर है वो यहाँ पर हम लिख सकें, अदरवाइज ये बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिक रखता है एक दो तीन चार पाँच छः। तो हम परचेज वाउचर में जो इसका इनवॉइस नंबर है, ये इनवॉइस नंबर होता है। अब इनवॉइस नंबर, ये तो इनवॉइस का नंबर है, आपके पास जो भी इनवॉइस है उसका नंबर अलग हो सकता है। तो अगर आपको यहाँ पे इसमें से देखना है इनवॉइस नंबर आपको ढूंढना है। अब इसकी जगह आपको इनवॉइस नंबर भी हो सकता है, इनवॉइस नंबर की जगह बिल नंबर भी लिखा हो सकता है, दोनों सेम ही है। अब जैसे यहाँ पर एस टी, ये हमने इनवॉइस नंबर लिया है और ये इनवॉइस नंबर हम यहाँ पर लिख देंगे। और उसके बाद में हमने इसकी जो डेट ली है वो डेट है इस इनवॉइस की बीस पाँच दो हज़ार इक्कीस को। तो आपको ये बीस पाँच दो हज़ार इक्कीस में एंट्री करनी पड़ेगी। अब ये जैसे कि मेरे पास ये डेमो वर्जन है तो मैं इसकी डेट एक बार दो पाँच कर रहा हूँ, मैं एफ टू से डेट चेंज करूंगा दो पाँच, क्योंकि डेमो वर्जन में केवल हर मंथ की एक दो तारीख और जिस मंथ में इकतीस तारीख होती है वो तारीख एक्सेप्ट करता है, क्योंकि मैं एक बार दो पाँच ले रहा हूँ। अब ये मान के चलेंगे ये एंट्री हमने बीस पाँच में करी है। अब उसके बाद में सप्लायर्स इनवॉइस नंबर में तो सेम ये नंबर हमें यहाँ पर भी लिखना पड़ेगा।
तो हम ये नंबर यहाँ पर भी लिख देंगे सेम ही जो वाउचर नंबर में हमने एंट्री करी है। और उसके बाद में पार्टी अकाउंट नेम, अब ये पार्टी अकाउंट का नेम किस पार्टी से हमने परचेज किया था उसका नाम अब आपको यहाँ देखने को मिलेगा, सुमित ट्रेडर्स न्यूज जिसे हमने परचेज किया। अब नेम ऑफ स्टॉक आइटम में ये स्टॉक आइटम आ गई, जैसे कि हमारे पास कीबोर्ड है। अब कीबोर्ड्स की क्वांटिटी आप देख रहे हो यहाँ पे चार पीस है और एक पीस का जो टैक्सेबल रेट है वो आप देख रहे हो यहाँ पे लिस्ट प्राइस में पाँच सौ तिरानवे रुपये और बाईस पैसे, तो पाँच सौ तिरानवे रुपये और बाईस पैसे। अब उसके बाद में आपसे जो परचेज के लेजर हमने दो लेजर क्रिएट किए थे, अब वो दोनों लेजर यहाँ पर आ जाएंगे। अब इसमें से आपको देखना ये जो प्रोडक्ट आपने सेलेक्ट किया कीबोर्ड, ये जीएसटी 12% वाला है या फिर 18% वाला है। तो ये 18% का है, तो इसमें से हम 18% वाले लेजर को सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर क्लासिफिकेशन कर देंगे परचेज टैक्सेबल। उसके बाद में माउस सेम ही तरीका है एंट्री करने का, सात पीस है, एक का रेट है जो नब्बे रुपये और अस्सी पैसे का है और ये भी जीएसटी अठारह परसेंट वाला प्रोडक्ट है, तो हम इसको अठारह परसेंट परचेज लेजर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर करेंगे परचेज टैक्सेबल। अगर ये आउट ऑफ स्टेट का होगा तो हम इंटर स्टेट टैक्सेबल को सिलेक्ट करेंगे। इस तरीके से ये वीजीए केबल और वीजीए केबल दस पीस और एक्स का टैक्सेबल वैल्यू है eight nine point two nine और ये जीएसटी बारह परसेंट वाला प्रोडक्ट है, तो हम इसमें बारह परसेंट परचेज को सिलेक्ट करेंगे। परचेज, अभी हमारी जो टैक्सेबल वैल्यू है अगर इनवॉइस में से देखें तो ये तीन हजार नौ सौ एक रुपये चौंतीस पैसे ये टैक्सेबल वैल्यू आई है और हमारे पास टेली सॉफ्टवेयर में जो इसकी एंट्री आई है वो तीन हजार नौ सौ एक रुपये और अड़तीस पैसे, यानी कि अब ये कुछ पैसों का डिफरेंस हो सकता है जब कोई एंट्री हमने यहाँ पर करी थी। तो कुछ सेटिंग हम यहाँ पर इसमें इसकी जो एंट्री है जेन्युइन वो एंट्री हम यहाँ पे रखेंगे। अब जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो अट्ठाईस सौ रुपये इस प्रोडक्ट की नेट वैल्यू है, तो हम अट्ठाईस सौ रुपये के हिसाब से इसका टैक्सेबल वैल्यू हम निकाल लेंगे। तो अट्ठाईस सौ इंटू सौ डिवाइडेड बाई एक सौ अठारह, तो इस तरीके से इसका भी जो नेट रेट है वो सात सौ पचास रुपये है, तो सात सौ पचास इंटू सौ भाग एक सौ अठारह और इस तरीके से इसकी जो टोटल वैल्यू है एक हज़ार रुपये की, तो इस एक हज़ार रुपये की हम करेंगे एक हज़ार इंटू सौ भाग एक सौ बारह, क्योंकि ये जीएसटी बारह परसेंट वाला प्रोडक्ट है। और उसके बाद में हम आ जाएंगे इस स्टॉक आइटम के नीचे की तरफ एंटर, जो स्टॉक आइटम हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे टैक्स के लेजर सीजीएसटी टैक्स और एसजीएसटी टैक्स, तो ये टैक्स की कैलकुलेशन ऑटोमेटिक कर लेगा। अब इनवॉइस में देखो, अब एक पैसे का इनवॉइस में डिफरेंस आपका रहेगा पैंतालीस सौ उनचास रुपये और निन्यानवे पैसे। और यहाँ पर इस इनवॉइस के आधार पर अगर इनवॉइस देखा जाए तो अभी ये छियालीस सौ पचास रुपये। अब इस इनवॉइस के अंदर टैक्स के अलावा एक ये फ्रेट यानी कि किराया भाड़ा भी ऐड हुआ है, तो हमें फ्रेट का लेजर भी क्रिएट करना पड़ेगा सॉफ्टवेयर टैली में। अब यहाँ पर अगर आपका पहले से लेजर क्रिएट किया हुआ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप ऑन the spot यहीं क्रिएट करना चाहते हो तो आपको एल्ट सी शॉर्टकट यूज करना है, एल्ट प्लस सी, और यहाँ पर हम लेजर क्रिएट कर लेंगे। सेम फ्रेट आप अपने नाम से, फ्रेट का नाम से या फॉरवर्डिंग किराया भाड़े के नाम से भी आप लेजर एक क्रिएट कर सकते हो। तो मैं ए जी टी जी जैसे इसमें लगा वो मैं बना देता हूँ। तो ये हमारे लिए एक तरीके का इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है। जीएसटी इस पर है नहीं तो इसको हम यहाँ से करेंगे नोट एप्लीकेबल, और ये सौ रुपये ऐड करने तो हम यहाँ पर लिखेंगे सौ रुपये। अब एक पैसे का डिफरेंस रह गया, अब एक पैसा हम राउंड ऑफ कर देंगे, तो राउंड ऑफ का भी लेजर हमें क्रिएट करना पड़ेगा। तो सेम वही process, alt plus C rounded off on. तो इस तरीके से हम जो पैसे में जो डिफरेंस आएगा वो हमको राउंड ऑफ कर देंगे। जैसे एक पैसा कम आ रहा है, कहीं दो पैसे आपके ज़्यादा रहेंगे, तो प्लस माइनस ये करते हैं इसको। और इसको भी हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस या इनडायरेक्ट इनकम में रख देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये तो साल के एंड में सब कुछ इसका ट्रीटमेंट हो जाएगा। और उसके बाद में हम एक पैसा हमें ऐड करने तो पॉइंट जीरो वन ये हम फिगर हमें लिखनी पड़ेगी एक पैसा ऐड करने के लिए। तो जैसे ही ऐड करेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पर इनवॉइस की वैल्यू चार हजार छः सौ पचास रुपये की आ गई। अगर इस इनवॉइस के अगर हम देखें तो यहाँ पर भी ये चार हजार छः सौ पचास रुपये की एंट्री कंप्लीट हमारी हो चुकी है। और इस वाउचर को हम करेंगे यहाँ पर सेव। उसके बाद में नरेशन में अगर आप इस इनवॉइस से संबंधित कुछ लिखना चाहते हो, अपना नरेशन कोई रिमार्क्स अगर आप देना चाहते हो तो हम कुछ लिख सकते हैं, अदरवाइज आप इसको स्किप भी छोड़ सकते हो। और इस एंट्री को हम करेंगे एक्सेप्ट। तो, तो इस तरीके से हम टोटल प्रैक्टिकल तरीके से मैंने आपको समझाया भी किस तरीके से हम इनवॉइस को देख के परसेंटेज वाइज लेजर है, परसेंटेज वाइज स्टॉक आइटम को क्रिएट करते हैं। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक देके जरूर जाना। तो दोस्तों अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो वो भी जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।